बिहार में चल रहे सियासी घमासान पर इस वक्त बीजेपी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, जिसमें Shahnawaz Hussain ने Nitish Kumar पर जमकर हमला किया है।
सपोर्ट करेंगे इस सिचुएशन में, क्योंकि उनके कार्यकाल को बीजेपी लगातार टारगेट करती रही है कि उसमें कानून व्यवस्था की हालत खराब हो गई है।
देखिए, पूरी तरह Nitish Kumar जी इन सब चीज़ों के लिए जिम्मेदार हैं। एक मुख्यमंत्री को काम न करने देना, मुख्यमंत्री को कठपुतली बना के रखना। कल का जो Jitan Ram Manjhi जी की कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें बड़ा खुलासा हुआ है, जो आई ओपनर है, कि वो Nitish Kumar जी चाहते थे कि कठपुतली मुख्यमंत्री जी काम करें, और यही वजह थी कि बिहार के अंदर सत्ता के दो केंद्र बनाकर उन्होंने रखने का काम किया। अपने को बिहार के अंदर त्याग भी किया और दूसरी तरफ सत्ता भोगने की भी इच्छा उनके मन में खत्म नहीं हुई। इसलिए आज जो बिहार की हालत है, आज जो बिहार का मजाक उड़वा रहे हैं, बिहार की हंसी उड़वा रहे हैं, वो जो बिहार बीजेपी जदयू के हुकूमत में पूरे देश में उसकी चर्चा होती थी अच्छे शब्दों में, आज बिहार मजाक का पात्र बना है। उसकी जिम्मेदारी अगर किसी की है तो वो Nitish Kumar जी की है।
बीजेपी सपोर्ट करेगी Jitan Ram Manjhi को, चूंकि अभी भी आप लोग खुलकर बोल नहीं रहे हैं। कहीं ना कहीं देखा जाए तो एक तरह से
और Jitan Ram Manjhi ने जो है नितिन गडकरी से भी मुलाकात की कल पचपन मिनट।
जी, वो सड़क की बहुत समस्या है वहाँ बिहार में।
सड़क की समस्या के लिए ऑफिस में मिलेंगे, घर मिलेंगे?
आज मंत्री जी से कहीं मिला जा सकता है, मैं भी मंत्री रहा हूँ, कई लोग घर भी मिलने।
तो Jitan Ram Manjhi के रबर स्टैंप सी एम की जो बात कल उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही थी, उसी को बीजेपी ने उठाया है और साफ तौर पर कहा कि Nitish Kumar सत्ता का मोह छोड़ नहीं पा रहे हैं और इसीलिए एक तरह से समानांतर सरकार वो चला रहे थे और इसी वजह से ये स्थिति हुई है। बिहार की सियासत में आज आर या पार का दिन है। Jitan Ram Manjhi मुख्यमंत्री बने रहेंगे या नहीं, Nitish Kumar को सरकार बनाने का न्योता मिलेगा या नहीं, ये सब कुछ आज तय हो सकता है। जेडीयू विधायक दल के नए नेता Nitish Kumar आज दोपहर डेढ़ बजे राज्यपाल केसरीनाथ त्रिपाठी से मिलेंगे और सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे। नीतीश को जेडीयू विधायक दल का नया नेता चुना गया है और स्पीकर ने नीतीश को विधायक दल के नेता के तौर पर मान्यता दे भी दी है। अब सारी निगाहें राज्यपाल पर टिकी हैं कि राज्यपाल क्या कहते हैं। सबसे बड़ा सवाल ये कि क्या Jitan Ram Manjhi की कुर्सी आज बचेगी या जाएगी।
आपको बताते हैं कि राज्यपाल केसरीनाथ त्रिपाठी के पास क्या क्या विकल्प हैं। मांझी अगर विधानसभा भंग करने की सिफारिश करते हैं तो क्या विकल्प होंगे, पहले आपको ये बताते हैं। विधानसभा भंग करने और राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश कर सकते हैं गवर्नर। साथ ही मांझी को विश्वास मत हासिल करने का भी आदेश दे सकते हैं कि अपनी स्ट्रेंथ साबित करके बताएं। विश्वास मत हासिल ना होने पर वो Nitish Kumar को सरकार बनाने का न्योता दे सकते हैं। तो ये राज्यपाल के पास विकल्प हैं अगर विधानसभा भंग करने की सिफारिश करते हैं मांझी। अगर विधानसभा भंग करने की सिफारिश Jitan Ram Manjhi नहीं करते हैं तो क्या विकल्प होंगे वो भी आपको बता देते हैं। मांझी को तुरंत विश्वास मत हासिल करने का आदेश देंगे। मांझी को बजट सत्र में विश्वास मत हासिल करने का आदेश दे सकते हैं। वहीं विश्वास मत हासिल न होने पर नीतीश को न्योता दे सकते हैं।